खरीफ सीजन पर इस बार मानसून की बेरुखी भारी पड़ी है। मसलन खरीफ सीजन में कम बारिश की वजह से कई राज्यों में सूखे के हालात बने हैं। इस वजह से धान की बुआई सबसे ज्यादा प्रभावित हुई है। सूखे का सामना कर रहे राज्यों की इस सूची में उत्तर प्रदेश भी है, जहां कम बारिश की वजह से 17 जिलों में सूखे के हालात बन चुके हैं। सूखा प्रभावित इन जिलों में पूर्वांचल के जिले सबसे अधिक हैं, यानी सूखे से पूर्वांचल सबसे अधिक बेहाल है। उत्तर प्रदेश में सूखे के हालात की जो तस्वीर सामने आई है वह शासन की रिपोर्ट पर आधारित है। असल में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 7 सितंबर को एक बैठक में जिला अधिकारियों को सूखे की समीक्षा कर उसकी रिपोर्ट शासन को भेजने को कहा था। मुख्यमंत्री के निर्देश पर कई जिलों ने रिपोर्ट शासन को भेजी है, जिसमें प्रदेश के 17 जिलों में सूखे के हालात की पुष्टि की गई है। उत्तर प्रदेश शासन को मिली रिपोर्ट में अभी सूखा प्रभावित जिलों की संख्या 17 सामने आई है, लेकिन आशंका लगाई जा रही है कि सूखा प्रभावित जिलों की संख्या में अभी और भी इजाफा हो सकता है। असल में अभी भी कई जिलों ने पोर्टल पर आंकड़ों को अंतिम नहीं माना है। इसके पीछे की जो वजह सामने आ रही है उसके मुताबिक अभी कुछ जिलों में कई गांवों में सर्वेक्षण का काम बाकी है, तो वहीं कई जगह सर्वेक्षण किया जा चुका है। उत्तर प्रदेश में कम बारिश की वजह से बने सूखे के हालातों से 17 जिलों में कुल 5 लाख हेक्टेयर क्षेत्र प्रभावित हो चुका है। वहीं इन जिलों की खरीफ सीजन की 33 फीसदी फसलों के नुकसान का भी अनुमान लगाया गया है, जिसमें सबसे अधिक नुकसान धान को हुआ है। असल में धान की बुआई और रोपाई के लिए पानी की सबसे ज्यादा जरूरत होती है और इस वजह से यूपी में इस बार धान का रकबा घटा है। उत्तर प्रदेश सरकार को जिलाधिकारियों की तरफ से जो रिपोर्ट मिली है उसमें 17 जिलों में सूखे जैसे हालात जो बने हैं वो जिले हैं संत कबीर नगर, गोंडा, प्रयागराज, चंदौली, कुशीनगर आदि शामिल हैं। सूखे की वजह से इस बार धान के उत्पादन में कमी का अनुमान लगाया गया है। बीते दिनों खाद्य सचिव ने यूपी, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में सूखे का हवाला देते हुए धान के रकबे में कमी का अनुमान लगाया था। इस वजह से खरीफ सीजन में चावल के उत्पादन में 10 से 12 मिलियन मीट्रिक टन कमी का अनुमान लगाया गया है। कृषि मंत्रालय की नई रिपोर्ट के अनुसार धान का रकबा इस साल पिछले साल की तुलना में 19 लाख हेक्टेयर घटा है। Bureau report, market times TV.